सभी को नमस्कार। भारतीय भाषा परिषद की ओर से दिए जाने वाले कृतित्व समग्र सम्मान को स्वीकार करते हुए मुझे हार्दिक गौरव और प्रसन्नता का अनुभव हो रहा है। यह सम्मान एक ऐसी संस्था के द्वारा दिया जा रहा है जो आज साहित्य संसार की अभीप्साओं और आकांक्षाओं का प्रतिनिधित्व करती है। मेरे लिए यह भी प्रसन्नता का विषय है कि यह आयोजन कलकत्ता जैसे शहर में हो रहा है, जो रविंद्रनाथ जो रविंद्रनाथ टैगोर, ताराशंकर बंद्योपाध्याय, आशापूर्णा देवी और महाश्वेता देवी जैसे मेरे प्रिय रचनाकारों की कर्मस्थली रही है। वक्तव्य की, वक्तव्य के लिए परिषद की ओर से दिया गया विषय, वर्तमान सभ्यता और रचनात्मकता, मेरे लिए एक विशेष अर्थ रखता है। अपने निजी जीवन में तथा अपने साहित्यिक लेखन में परंपरा और आधुनिक सभ्यता के बीच के तनाव को मैंने शिद्दत से महसूस किया है। हर रचनाकार अपनी रचनात्मकता की चुनौतियों और संकटों का सामना रचना में ही करता है। अलग से उनको लेकर बयान देना उसी प्रकार एक चुनौती भरा काम हो जाता है, जैसे किसी माँ से उसकी प्रसव पीड़ा को लेकर वक्तव्य देने को कहा जाए। परंपरा और आधुनिक सभ्यता दोनों से मैंने अपनी रचनात्मकता को उकसाने, स्फूर्त बनाए रखने और जारी रखने के लिए बहुत कुछ पाया है। कदाचित जितना मिला उसमें से बहुत थोड़ा समेट और सहेज सका और उसमें से भी और उसमें से और भी थोड़ा व्यक्त कर सका। रविंद्रनाथ जैसे कालजयी रचनाकार का भी कुछ ऐसा ही अनुभव है। मेरे जैसे लोग तो उनका पासंग भी नहीं पा सकते, पर उनके शब्दों में मैं यह तो कह ही सकता हूँ कि मैंने थोड़ा सा पाया, उसी को सहेजते सहेजते थक गया। बस यहाँ गया, वहाँ गया, हाहाकार मंद न हुआ, बंद न हुआ। ओल्पो लोई थाकी ताई मोहर, याहा याय ताहा याय, कोणाटुकी यदि हाराय ता लोए प्राणों करे हाय हाय। मेरे बहुत खराब बांग्ला उच्चारण के लिए आप कृपया मुझे क्षमा करेंगे। कुछ साल पहले।
इसी कलकत्ता शहर से होते हुए मुझे एक बार ढाका जाना था। कलकत्ता से फ़्लाइट पकड़कर इसलिए जाना पड़ा कि जिस संस्था ने ढाका में आमंत्रित किया था, उसने मेरे वीज़ा के लिए कलकत्ता में किन्हीं सज्जन से संपर्क करने का निर्देश दिया था। मैं नरेंद्रपुर से टैक्सी पकड़कर ढाई घंटे में उस मुकाम पर पहुँचा जहाँ उन सज्जन से भेंट होनी थी। बताए गए पते के मुताबिक जिस गली में पहुंचकर रुका, उसमें कार ज़्यादा देर खड़ी नहीं की जा सकती थी। पार्किंग के लिए कहीं कोई जगह नहीं थी। यहाँ तक कि गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर नीचे उतर सकूँ, इतनी जगह भी नहीं थी। जिस टैक्सी में बैठकर गया था, न मैं उसे छोड़ सकता था, न उससे उतर सकता था। जिन सज्जन से मिलना था, वे खुद कार तक आए। ऊपर से नीचे झुककर कार की खिड़की के खोले गए ग्लास से उन्होंने मेरा पासपोर्ट और कागजात हाथ में लिया और कहा कि कल टालीगंज आकर मैं वीज़ा के साथ अपना पासपोर्ट ले लूँ। इससे अधिक बात करने के लिए गुंजाइश नहीं थी। पीछे कारों की कतारें थी, बगल में कारें और सकली और संकरी गली में टैक्सी रेंगते हुए केवल आगे जा सकती थी। आधुनिक सभ्यता ने हमें ऐसी अंधी गली में ले जाकर छोड़ दिया है, जिसमें वापस मुड़ने की गुंजाइश नहीं बची। हवाई यात्राएँ करते हुए कई बार टेक ऑफ़ के पहले हम देखते हैं कि पीछे ले जाने के लिए विमान को किसी ट्रक जैसी दूसरी गाड़ी से धकेला जा रहा है। मेरी जानकारी के अनुसार हवाई जहाज़ में रिवर्स गियर नहीं होता, वह पीछे नहीं जा पाता है, वह आगे ही जाता है। विमान चालक तो पीछे देख भी नहीं पाता होगा। हवाई जहाज़ आधुनिक सभ्यता है, जिसमें सिंहावलोकन नहीं होता, विहगावलोकन हो सकता है। आधुनिक सभ्यता काल की एक रेखीयता में गति करती है, जबकि रचनात्मकता काल की चक्रीय और आवर्ती गतियों के साथ उसके विविध आयामों को समेटती है। आधुनिक सभ्यता तात्कालिक भविष्य को सामने रखकर मृग मरीचिका में भागते हिरन की तरह दौड़ रही है। कोई भी लेखक, कवि या रचनाकार केवल तात्कालिक भविष्य पर दृष्टि टिकाए रखकर सृजन नहीं करता। मैं कविता, कहानी, उपन्यास और नाटक इन चार विधाओं में हिंदी और संस्कृत में लिखता रहा हूँ। मेरे अनुभव के अनुसार लेखक अतीत को और स्मृतियों को अपनी रचना में पुनर्विन्यस्त करता है। उनके द्वारा वह वर्तमान की समझ और भविष्य के लिए एक दृष्टि बनाने का काम करता है।
रचनात्मकता मेरे लिए एकाधिपत्य और एक से होने के आग्रह का तोड़ है। काल के बहुआयामों में संचरण के साथ एक रचनाकार अनेक विधाओं और अनेक भाषाओं में रचना करके भी इस एक सेपन को और एकाधिपत्य को तोड़ता है। जिस तरह भाषाएँ एक दूसरे को पोसती हैं, वैसे ही वैसे ही एकाधिक भाषाओं में रचना करने की प्रवृत्ति भी रचनाधर्मिता की पोषक हो सकती है। आधुनिक सभ्यता ने हमसे हमारी बहुभाषिकता और दिक्काल के बहुआयामी बोध दोनों को छीना है। यह एक बड़ा खतरा है और इसका जवाब रचनात्मकता के द्वारा दिया जाना चाहिए। भाषाएँ बहती हुई नदियों के समान हैं। वे विचार, परंपरा और सर्जना की धरती को सींचती हैं। उनकी धाराओं से संस्कृति के उपवन खिलते हैं। आज देश में अनेक नदियाँ सूख रही हैं। अधिकांश नदियाँ प्रदूषित होकर जहरीली हो रही हैं। भाषा की सरिताओं की, भाषाओं की सरिताओं की भी यही स्थिति है। साहित्यकार अपने रचनाकर्म से भाषाओं को प्रदूषित करने वाले बाँध तोड़ता है। सन 2014 में सितंबर के महीने में ईरान के अबादान शहर में मैं था। हम लोग शाम को अबादान घूमने के लिए निकले। अरबंद नदी के किनारे बहुत देर तक खड़े रहे। अरबंद के उस पार इराक है। सामने इराक की इमारतें दिख रही थीं। उनमें जलती हुई लाइट्स दिख रही थीं। दो देश कितने नज़दीक, फिर भी कितने दूर। ईरान और इराक कितनी समृद्ध परंपराओं वाले देश हैं। कितनी साझी विरासत के वारिस भी वे हैं। अवेस्ता और जरथुस्त्र की परंपरा, पारसी धर्म और मोहम्मद साहब के संदेश, फिरदौसी के शाहनामा की परंपरा, हाजी शम्स तबरेज, जलालुद्दीन रूमी की लाजवाब सूफी कविताओं के अध्यात्म की परंपरा। मुझे लगा आधुनिक सभ्यता ने दोनों देशों की साझा परंपराओं के बीच कैसी अभेद्य दुर्लंघ्य दीवारें खड़ी कर दी हैं। जिस आयोजन में मैं वहाँ उपस्थित था, वह ईरान और इराक के बीच युद्ध की संभावनाओं के साये में, युद्ध की आशंकाओं के साये में हो रहा था। मुझे वहाँ एक साहित्य सम्मेलन में संस्कृत कविता पढ़ने के लिए बुलाया गया था। सम्मेलन का विषय था युद्ध में युद्ध में बच्चा। मैंने दुर्जय शीर्षक कविता सुनाई, जो महाभारत के युद्ध के बाद अनाथ की तरह भटकते दुर्योधन के पाँच साल के बेटे के बारे में है।
बलराम शुक्ल जी ने उसका फारसी अनुवाद प्रस्तुत किया। कविता संप्रेषित हुई, क्योंकि महाभारत के युद्ध की विभीषिका को सामने बैठे श्रोता देख समझ रहे थे। क्या परंपरा आधुनिक सभ्यता की सारी विभीषिका के बीच सवाल करते, भटकते दुर्जय की तरह है। मेरी अनेक रचनाओं में परंपरा आधुनिक सभ्यता से टकराती है या आधुनिकता परंपरा को लेकर असमंजस और तनाव की स्थिति में आ जाती है। संस्कृत में मेरा मेरा पहला कविता संग्रह संधानम उन्नीस सौ निवासी में प्रकाशित हुआ था। इस पर मुझे साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ। इस संग, इस संग्रह की जीवन वृक्ष शीर्षक कविता में श्मशान में लगे सूख कर ठूंठ होते जा रहे एक पेड़ का बयान है। यह परित्यक्त, उपेक्षित, असिंचित पेड़ है। मद विह्वल रमणियाँ इस पर मदिरा के कुल्ले करने नहीं आती। युवतियों के कोमल चरणों के आघात से इसमें फूल नहीं खिलते। फिर भी वह सोचता है कि स्थाणु की तरह प्रेतवन में एकाकी ही रह लूँगा। नग्न निष्प्रभ शाखाओं वाले, नग्न निष्प्रभ शाखाओं वाला भस्म हो चुके मनोरथों के साथ। स्थास्याम्यहमेकाकी स्थाणु प्रेतवने यथा, नग्नो निष्प्रभ शाखश्च भस्मीभूत मनोरथ। वह यह भी कहता है कि कोयला भी बन गया, तब भी कोई हर्ज नहीं, मैं रह लूँगा अपने मनोरथों को समेट कर पाली की तरह। दग्ध काष्ठ इव श्यामो यसंस्तुत मनोरथ तिष्ठाम्यत्र कपालीव हानिस्तेनापि किम मम। अतः अंततः श्मशान में लगे पेड़ को इस बात का संतोष है कि अपने किसी स्वजन को फूंक कर घर वापस जाते रहे, घर वापस जा रहे लोग एक क्षण उसकी छाया में रुक लेते हैं। संस्कृत में मैंने जो उद्धरण मूल में दिए हैं, उनमें स्थाणु और कपाली शब्दों का साभिप्राय प्रयोग है। स्थाणु ऊँट को भी कहते हैं और स्थाणु शिव का पर्याय भी है। कपाली भिखारी को भी कहते हैं और कपाली शिव का पर्याय भी है। इन शब्दों के प्रयोग के द्वारा मैं आधुनिक सभ्यता के प्रेत वन में उपेक्षित ऊँट और भिखमंगा समझ लिए गए परंपरा के शिव की सच्चाई की ओर इशारा करना चाहता हूँ। ऋतुचक्र हमारे विश्वबोध या पारंपरिक कालबोध का प्रतीक है।
पर इस पारंपरिक बोध की आज के सभ्यता विमर्श में जो स्थिति है, उसे लेकर ऋतुवर्णन वाली मेरी कविताएँ पारंपरिक बोध और आधुनिक सभ्यता के बीच मुठभेड़ का विमर्श भी प्रस्तुत करती हैं। वसंत लहरी के पहले ही श्लोक में मैंने कहा है, शब्दा यथा स्मृतिमुपेत्य पुनर्विलीना, सीदन्ति चित्त जगति क्वचिदेक कोण, क्वचिदेक कोणे। उद्भिद्यथेत उद्भिद्यतेथ च विनाशमुपैति सद्यः, काव्यांकुरः अभिमनस्सु तथा वसंतः। जिस तरह गुम हो गए शब्द लौट कर आते हैं स्मृतियों में और फिर हो जाते हैं विलुप्त, फिर वे कुलबुलाते रह जाते हैं चित्त के किसी कोने में। कविता अंकुराती है भीतर और छींच जाती है। वसंत भी कुछ उसी तरह है, उसे खोजो तो वह नहीं दिखेगा कहीं। एक वह एक गुम हो गया, भीतर कुलबुलाता रह गया, लुप्त होता हुआ वसंत है। आज की भागदौड़ आप आज की भागदौड़ और आपाधापी की सभ्यता में रचनात्मकता को बनाए रखना कुछ ऐसी ही चुनौती है। मेरी कई कविताएँ कस्बे नुमा एक शहर के अलग अलग दृश्यों पर हैं, जैसे नगरे गावह, शहर में गायें, नगरे महिष्यः, शहर में भैंसें, नगरे शूकराः, शहर में सुअर, नगरे गृध्राः, शहर में गीत आदि। इन्हीं में एक कविता नगरे वृषभः, शहर में सांड, इस शीर्षक से भी है। ये सारी कविताएँ आधुनिक नगरों और कस्बों की सभ्यता में गुम हो गए मूल्यों और परंपराओं के बारे में है। नगरे वृषभ या या शहर में सांड शीर्षक कविता इनसे थोड़ी हटकर है। इस कविता में एक छोटे शहर के बाजार में बेरोक घूमते सांड के अतीत और वर्तमान का वर्णन है। इसमें छह शार्दूल विक्रीडित छंद हैं। मैं मूल कविता के स्थान पर केवल उसके पहले और अंतिम छंद के हिंदी अनुवाद को यहाँ पढ़ना चाहता हूँ। यह मानकर कि यह तो नंदी है शिव का वाहन, शहर में छुट्टा करके छोड़ दिया गया था वह। सद्धर्म का पुंडरीक समझकर उसे पूजते थे लोग। वह विहरता रहता था स्वच्छंद और अकेला अपनी ताकत से रोक दिया करता था बाजार का यातायात, सारा व्यापार और आवाजाही लोगों की। इसके बाद के छंदों में सांड की अतीत की लीलाओं का वर्णन है। अंतिम छंद में कहा गया है, उतर चुका है उसका उन्माद, भुला दी गई है उसके त्रास की कथाएँ। छिन्न भिन्न हो चुके जाल, उन दंत कथाओं के और मिथकों के, उसके इर्द गिर्द जो बुने गए थे। निःशेष है उसका आतंक, शिथिल है उसकी गति, गिर चुकी उसकी दंतावली। एक आगे का पैर उसका टूट चुका लाठियों की मार से, पीछे के दो पैर कुचल दिए गए थे किसी मोटर की टक्कर से। एक पाँव पर खड़े धर्म की तरह वह घिसटता है दयनीय, अपनी सारी माया के सिमट चुकने पर सक पकाया। इस कविता का निहितार्थ परंपरा के नाम पर उन सारी रूढ़ियों, किंवदंतियों और मिथकों पर सवाल भी खड़े करता है जिन्हें आधुनिक सभ्यता छिन्न भिन्न करती जा रही है। अलबत्ता यह कविता जब 25-30 साल पहले कभी लिखी गई थी, तब से आज स्थितियाँ और जटिल हैं। गायें और सांड मध्य प्रदेश के उन नगरों में जिनमें मैं रहा और अब रह रहा हूँ, अभी भी सड़कों पर वैसे ही छुट्टे घूमते हैं और वे पहले से बदतर स्थिति में हैं। पर धर्म के नाम पर जो जाल और जंजाल खड़े किए जाते रहे हैं, वे और भी घने और जटिल हुए हैं। एक रचनाकार इन जालों और जंजालों को छांट कर हटाने का काम भी अपने शब्दों की धार से करता है। बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को पुनः नमस्कार।